हाय गाइस, मैं हूं शिखा and welcome back to my YouTube channel guys. और मुस्कुराइए क्योंकि आप लखनऊ में हैं। जी हाँ, मैं लखनऊ पहुंच गई थी। एक्चुअली एक दिन के लिए हस्बैंड को कुछ काम था और वो अकेले जाते अकेले आते तो वो सही नहीं था ना, कोई होना चाहिए बात करने के लिए, परेशान करने के लिए चाहिए। तो हम दोनों गए थे उनको एक्चुअली परेशान करने के लिए और बस यही था।
क्या निकाले? मम्मा के बैग से क्या निकाले बेटा?
और देखिए हमें जो है इतना हमने परेशान किया कि पापा जी ने जो है हमें पीछे बैठा दिया, मतलब मेरे हस्बैंड ने हम लोगों को पीछे बैठा दिया कि तुम दोनों बहुत परेशान करते हो, तुम लोग पीछे बैठो। ड्राइवर बन, बनना बनना जो है वो मंजूर था, बट हमें साथ में बैठाना मंजूर नहीं था। तो ये लखनऊ का है चौक और ये बिल्डिंग और भी बहुत सारी बिल्डिंग जो मैं आपको दिखाऊंगी वो आपने देखा होगा। आ, जो मैडम सर वाला जो आ, सीरियल आता है ना, उसमें आपको ये सारे क्लिप्स जो है वो दिखने दिख जाएंगे। और ये पुरानी लखनऊ है। तो हम दोनों को पीछे क्यों बैठा दिया गया था उसका रीज़न बस यही है। ये इतना डिस्टर्ब करते हैं ना, कहीं इधर चढ़ रहे हैं, कहीं उधर चढ़ रहे हैं, कहीं कहीं गाड़ी की स्टीयरिंग पकड़ रहे हैं, कहीं हॉर्न बजाने की कोशिश कर रहे हैं, कहीं एसी चला रहे हैं, मतलब इतनी ठंडी में एसी चला रहे हैं कि मैं आपको क्या बताऊं। तो इसके पापा ने बोला कि देखो मेरा कंसंट्रेशन जो है वो बिगड़ रहा है और ये सही नहीं है, बीच में मैं अगर इसको संभालने लगूं या इसकी तरफ एक तरफ देखूं तो आ, क्या होता है ना, एक्सीडेंट के चांसेस हो जाते हैं, तो फिर इसको पीछे लेके बैठो। और फिर हम लोग आ गए janeshwarpark में। काम ख़त्म करने के बाद यार मस्ती का तो मज़ा कुछ और होता ही है बस। और ये यहाँ पे देखिए इनकी मस्ती फुल ऑन चालू है। पिता और पुत्र जो है वो आराम से सन बाथिंग कर रहे हैं और पिताजी जो है मोबाइल में लगे हुए हैं। थोड़ा बेटा तो फुल ऑन मस्ती कर रहा है, मतलब लोट पोट रहा है कि मैं आपको क्या बताऊं।
इस स्वेटर में तो बड़े रोए रोए दिख रहे हैं।
इतना ज़्यादा खुश था वो पार्क में जाके, इतना रिलैक्सिंग मूड में था।
ये क्या है? ये क्या है? ये क्या है? मछली के डैडी को देख लिया इन्होंने।
मछली के डैडी।
बोल तो रही है कुछ। तो डॉग के पीछे पड़ गए हैं।
अब देखो यहाँ से यहाँ का पार्क स्टाइल कैसा।
मतलब जहाँ भी जाता है ना ये इतनी नौटंकी करता है, इतनी नौटंकी करता है कि आसपास वाले जो है ना वो हमें देखने को मजबूर हो जाते हैं कि आखिर ये बच्चा करना क्या चाहता है।
क्या हुआ? आ जाओ। क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ?
किसने डांटा बताओ?
मैं बच्चों
तो बस यहाँ से शुरू होती है janeshwarpark की ब्यूटी। हम लोग इस नज़ारे को देख रहे हैं और आप लोगों को दिखाना था इसलिए इसको कैप्चर भी कर लिया। तो आप मुझे बताइएगा कि कैसा लग रहा है आप लोगों को। ये जो जनेश्वर झील है ना, ये माइंड ब्लोइंग है, बहुत सुंदर है। और इस झील में क्या है मैं वो आपको दिखाती हूँ। मछलियों के साथ इस झील में है बहुत सारी गंदगी, कूड़ा करकट, पता नहीं क्या क्या। और एक्चुअली हम ही जो है वही ये सारी गंदगियाँ करते हैं। जब भी मैं रिवर को या फिर किसी झील को इस कंडीशन में देखती हूँ ना, मेरे को बहुत दर्द होता है यार। इवन मछलियाँ जो है वो मर जाती हैं कूड़ा खा के। और जो ग्रीनरी है मैं वो आप लोगों को दिखा देती हूँ यार, मतलब इतनी सुंदर, इतना सुंदर डेकोरेशन है, इतना अच्छे से सारे प्लांट जो है वो लगाए गए हैं कि दिल मानता ही नहीं है। इतनी फ़ोटो लेने का मन मानता है, इतनी फ़ोटो लेने का दिल करता है, बट थोड़ा सा हम लोग चूक गए बच्चे की वजह से। और ये जो यहाँ पे एक हेलीकॉप्टर लगा हुआ है, वाओ दैट्स ग्रेट, अमेजिंग यार। और यहाँ पे एक फ्लैग भी लगा हुआ है, हमारा नेशनल फ्लैग लगा हुआ है, वो जो है उसको देख के बहुत प्राउड फील होता है। अब तो गाइज़ रात के साढ़े आठ बज चुके हैं, हम लोग अपने घर भी पहुंच चुके हैं। सब लोगों का मूली का पराठा खाने का मन हो रहा था, तो मैंने सोचा चलो ठीक है बना देती हूँ। हालांकि यार बहुत थकावट लगी थी, बिल्कुल भी कुछ करने का मन नहीं कर रहा था, बट अब मज़ा आई है तो सज़ा तो मिलेगी ही, मतलब जो डिनर का रूटीन है वो कहाँ जाएगा। तो बस जल्दी से मूली को घिसा है, घिसने के बाद इसको अच्छे से निचोड़ लिया, सारा पानी निचोड़ लिया। और यहाँ लहसुन, मिर्चा और, अ, धनिया जो है वो मैंने मिक्सी में पीस लिया है अच्छे से, ताकि पूरे पराठे में मिल जाए। और जितना मुझे आटा लेना है वो ले लिया है, थोड़ा सा नमक ले लिया है। आप इसमें चाहो थोड़ा सा लाल मिर्चा डाल सकते हो, जीर भुना जीरा डाल सकते हो, पिसा हुआ पाउडर। और यहाँ पे मूली जो है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छे से आपको निचोड़ना है, उसका पानी नहीं रहना चाहिए। और उसके साथ ही साथ यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी डाल दे रही हूँ। घी से क्या होता है ना, पराठे जो हैं वो थोड़े नरम बने रहते हैं, खाने में उसका स्वाद जो है वो बढ़ भी जाता है। तो यहाँ पे घी डालना जो है बहुत ज़रूरी है। और, अ, मैं डालती हूँ, आप डालते हो कि नहीं, आप ये चीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। फिर उससे फिर सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। पानी मैंने नहीं डाला है या फिर हल्का सा ना के बराबर डाला है। और आप देख रहे हो कि मेरा डो जो है बन के तैयार हो गया है। अगर आप मूली के पराठे के लिए जो डो सेट करते हो उसको थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए रख रहे हो तो, अ, जो है पानी बिल्कुल मत डालना, क्योंकि बाद में वो जो मूली है ना वो नमक के साथ जो है वो पानी छोड़ देती है और आपका डो जो है वो गीला हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं पराठे बेल रही हूँ और कुछ थोड़ा सा सही नहीं बेल रहा था मेरे से। मेरे से ये दिक्कत हो रही होती है हमेशा कि पहला वाला पराठा जो होता है ना वो मेरे से सही शेप में नहीं आता, I don't know why. तो बस मैंने यहाँ पे अपना एक पराठा डाल दिया है, अब मैं दूसरा पराठा बेल के डालूँगी। पराठे बनने में टाइम तो लगता ही है और बेबी भी जो है वो सुबह से बहुत परेशान हो गया था और वो सोच रहा था कि मैं उसको लेके बैठूं, बट डिनर तो बनाना ही था, तो बस जल्दी जल्दी से मैं बना ले रही हूँ। और बेबी बहुत परेशान कर रहा था इसलिए उसके बाबा जो है उसको थोड़ा सा टहला रहे हैं और मैं जो है थोड़ा सा डांस कर रही हूँ, मतलब थोड़ा गाना वाना पार्टी वाला सॉन्ग बजा रहा बज रहा बजा रही थी मैं, और पार्टी वाला सॉन्ग बजे और आपके पैर थिरके ना, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, तो बस मैं वही कर रही थी। और ये सर पे मैंने दुपट्टा ऐसे डाला हुआ है क्योंकि ससुर जी थे बगल में, तो बस जल्दी से ऐसे कैसे भी डाल लिया। और मुझे मैं मैं बाद में देख रही हूँ कि मेरा लुक कितना ख़राब लग रहा था ऐसे करने पे। तो बस यही है थोड़ा सा मोटिवेशन का पार्ट कि जब भी मैं किचन में काम करती हूँ तो मैं गाने सुन लेती हूँ, थोड़ा बहुत पैर वैर चला लेती हूँ, तो उससे ये हो जाता है कि जो भी आ, मतलब थोड़ा सा जो टाइम लगता है ना वो अच्छा लग ऐसे लगता है कि बहुत आसानी से कट गया। या फिर जो मेरे कुछ वीडियोस होते हैं पेंडिंग मुझे सुनने होते हैं, देखने होते हैं, तो बस मैं वो सारी चीज़ें चला लेती हूँ और उससे लगता है कि यार मेरा कुछ टाइम जो है यूटिलाइज़ हो रहा है। मतलब किचन में जब आप कोई काम कर रहे हो तो टाइम जैसे काफ़ी लग जाता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरा टाइम यूटिलाइज़ हो रहा है। तो लीजिए गाइज़, मेरे पराठे भी बन के तैयार हो गए हैं और आप देख सकते हो बाद के जो पराठे हैं वो थोड़े ठीक बने हैं, मतलब वैसे वाले नहीं बने हैं। और ये बनाई है मैंने चटनी, तो अब आप सोचोगे चटनी कहाँ ख़त्म हो गई, सब लोगों ने खा लिया और ये लास्ट में इतना बचा है, लास्ट में ही मैं खाती हूँ क्योंकि बराबर बना बना के देती रहती हूँ, तो जब सबका हो जाता है तो फिर अपने लिए भी बना लेती हूँ। तो गाइज़ लीजिए आप लोग भी खा लीजिए। तो गाइज़ ये था मेरा व्लॉग, I hope आप लोग को अच्छा लगेगा। अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye, take care, love you all.